Welcome class. तो इस लेक्चर में पर्टिकुलरली हम लोग Curvature Correction और Refraction Correction के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो इसके पहले लेक्चर्स में हम लोग levelling में क्या-क्या पढ़ लिया था, हम लोगों ने levelling पढ़ लिया, levelling क्या होता है, ठीक है, टाइप्स ऑफ लेवल इंस्ट्रूमेंट्स पढ़ लिया, ठीक है, कितने तरह की levelling होती है इसके बारे में पढ़ लिया। levelling में हम लोग आरएल कैसे या फिर बुकिंग कैसे करते हैं लेवल की, वो चीज़ें पढ़ ली। उसमें दो मेथड्स पढ़ा, आपका आता है, अ, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड, फिर आपका आता है राइज एंड फॉल मेथड, ठीक है। उसके करेक्शंस देख लिए, कैसे हम लोग करेक्ट करते हैं, कैसे न्यूमेरिकल सॉल्व होता है, फोर साइड क्या होता है, बैक साइड क्या होता है, इंटरमीडिएट साइड क्या होता है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, लाइन ऑफ कॉलिमेशन क्या होता है, इन चीज़ों के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया था। राइज कैसे निकालते हैं, फॉल कैसे निकालते हैं, ठीक है, तो ये सब चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो और उससे रिलेटेड हम लोगों ने न्यूमेरिकल्स भी लगाए थे, ठीक है, कि आपका हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट मेथड में कैसे हम लोग टॉप टू बॉटम आ रहे हैं तो चीज़ें कन्वर्ट हो रही हैं, कैसे चीज़ें हम लोग आपका, अ, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालते हैं अगर टॉप से बॉटम आते हैं, ठीक है, टॉप से बॉटम आ रहे हैं तो क्या करते हैं, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालने के लिए बेंचमार्क में बैक साइड ऐड करते हैं, लेकिन अगर बॉटम से टॉप में जा रहे हैं तो हम लोग बैक साइड के जगह फोर साइड सब्ट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें थी जो हम लोगों ने डिस्कस किया कि कैसे चीज़ें हम लोग करेंगे, ठीक है। सिमिलरली हम लोग राइज एंड फॉल मेथड में देखा कि राइज एंड फॉल मेथड में कैसे हम लोग आपका राइज निकालते हैं, कैसे फॉल निकालते हैं, कैसे हम लोग मिसिंग डाटा निकालते हैं, ये सब चीज़ें हम लोगों ने देखा, ठीक है। अब हम लोग जो भी चीज़ें पढ़ेंगे वो करेक्शन के बारे में है कि Curvature Correction क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि कर्वेचर क्या होता है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग क्या देखना है कि कर्वेचर क्या होता है, ठीक है। तो कर्वेचर समझने के लिए पहले हम लोग दो वर्ड समझेंगे। सबसे पहला होगा कि किसी भी लाइन को, ठीक है, या किसी भी, अ, लाइन को हम लोग स्ट्रेट कब बोलेंगे और कर्वेचर कब बोलेंगे, या उसमें पर्टिकुलरली रेडियस कब होगा ये कब बोलेंगे, ठीक है। तो किसी चीज का लाइन कब होगा और कोई लाइन स्ट्रेट कब होगी और कोई लाइन कर्व कब होगी, ये पहले देखेंगे, तो ठीक है। तो जब भी हमारा रेडियस, ठीक है, किसी भी रेडियस अगर इनफाइनाइट होता है, ठीक है, अगर रेडियस इनफाइनाइट हो जाता है तो वो पर्टिकुलर चीज क्या बनेगी, लाइन बनेगी, ठीक है, वो पर्टिकुलर चीज क्या बनेगी, स्ट्रेट लाइन कहलाएगी, ठीक है। और जब किसी पर्टिकुलर आर्क में या चीजों में रेडियस होगा, ठीक है, greater than zero less than infinite, ठीक है, greater than zero less than infinite, तो वो क्या कहलाएगा, कर्वेचर या कर्व या आर्क, जो भी हम उसको चीजें डिनोट करेंगे वो कहलाएगा, ठीक है। किसी भी रे-, अगर उसका रेडियस जीरो है, ठीक है, किसी भी लाइन का अगर रेडियस ज़ीरो हो जाता है तो वो क्या कहलाता है, हमारा पॉइंट कहलाता है, ठीक है। तीन चीजें हम लोग देखें, लाइन, पॉइंट और कर्व या कर्वेचर, ठीक है। तो ये चीजें समझ में आ गई कि अगर लाइन हमारा कब कहलाएगा, जब उसकी रेडियस इनफाइनाइट होगी तो वो क्या कहलाएगा, स्ट्रेट लाइन कहलाएगा। क्या कहलाएगा, स्ट्रेट लाइन, ठीक है। फिर आता है कर्व क्या होता है या कर्वेचर। तो किसी भी पर्टिकुलर चीज का अगर कुछ रेडियस होता है, ठीक है, हिंदी में त्रिज्या बोलते हैं, अगर कुछ रेडियस होता है तो उसको हम लोग कर्व या कर्वेचर के फॉर्म में डिनोट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका पॉइंट। अगर रेडियस जीरो हो जाए तो वो पॉइंट क्या कहलाएगा, पॉइंट कहलाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि कर्वेचर की बात हो रही है, तो जब भी हम लोग कर्वेचर की बात करते हैं तो ये बेसिकली हमारा क्या हो जाता है, जियोडेटिक सर्वेइंग का पार्ट हो जाता है, ठीक है। ये किसका पार्ट हो जाता है, जियोडेटिक सर्वेइंग का। लेकिन होता क्या है कि जो भी हम लोग सर्वेइंग करते हैं वो हम लोग अज्यूम करते हैं कि जो कर्वेचर है वो नेग्लेक्ट करते हैं या कर्वेचर हमारा जीरो है, लेकिन एक्चुअल में कर्वेचर जीरो नहीं होता है, ठीक है। एक्चुअल में हमारा कर्वेचर क्या होता है, जीरो नहीं होता है। तो इसको हम लोग देखते हैं Curvature Correction कैसे हम लोग निकालते हैं, ठीक है। तो Curvature Correction, ठीक है, for long sight the curvature of earth affects the staff reading, ठीक है। अगर हमारी हम लोग रीडिंग ले रहे हैं, ठीक है, और रीडिंग जहाँ पे इंस्ट्रूमेंट सेटअप है और जहाँ हमारा स्टाफ की रीडिंग है, अगर उस पर्टिकुलर रीडिंग्स को हम लोग देखेंगे तो उस केस में अगर लॉन्ग डिस्टेंस है, ठीक है, अगर आपका शॉर्ट डिस्टेंस है तो कर्वेचर का इफेक्ट हम लोग नेग्लेक्ट कर देंगे, लेकिन अगर लॉन्ग साइट है या लॉन्ग डिस्टेंस है या बहुत ढेर सारे डिस्टेंस है तो उस पर्टिकुलर डिस्टेंस में हमारा क्या होगा, कर्वेचर इफेक्ट आएगा। मतलब जो हमारी लाइन ऑफ साइट होगी वो कर्व करेगी, ठीक है, वो कर्व के फॉर्म में बनाएगी या कर स्ट्रेट लाइन ना होके वो कर्व के फॉर्म में जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, the line of sight is horizontal but the level line is curved and parallel to the mean spherical surface of the earth, ठीक है। आपकी लाइन ऑफ साइट क्या होगी, हॉरिजॉन्टल होगी, लेकिन जो लेवल लाइन होगी, ठीक है, जो लेवल लाइन होगी वो क्या होगी आपकी, कर्व होगी और parallel to mean spherical surface of the earth होगा, ठीक है। Mean spherical surface of the earth का मतलब ये हुआ कि सपोज ये हमारा अर्थ है, ठीक है, अगर ये इस पर्टिकुलर पोजीशन पे यहाँ पे अगर हम लोग कोई सर्वे कर रहे हैं और हमको ये डिस्टेंस मेजर करना है, तो यहाँ पे जो हम लोग स्टाफ रीडिंग लेंगे, तो सपोज यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट है, तो अगर इससे देखा जाए तो लाइन ऑफ साइट हमारी क्या है, हॉरिजॉन्टल है, लेकिन जो हमारा लेवल लाइन है, जो हमारी लेवल लाइन है वो क्या है, कर्व के फॉर्म में है, ठीक है। तो इस कर्व, इस वजह से हमारा वहाँ पे क्या होगा, कर्वेचर का अफेक्ट आएगा और उस अफेक्ट के कारण हमारी रीडिंग जो आएगी, जो राइज या फॉल होगा या हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट होगा, उसमें कुछ ना कुछ एरर आएगा, कुछ ना कुछ एरर आएगा, ठीक है। उस एरर को सही करना ही हमारा क्या है मेन इस पर्टिकुलर Curvature Correction में, ठीक है, हमको सही करना, ठीक है। That's why horizontal line do not coincide with the level line, ठीक है। तो इसी की वजह से जो हमारी ये लेवल लाइन है और ये जो हमारी साइट लाइन है, ये आपकी एक दूसरे से क्या होगी, कोइंसाइड नहीं करेगी, ठीक है। जो क्या होगा, पैरेलल हो जाएगा, ठीक है। The vertical distance, the vertical distance between line of sight and level line at a particular place is called Curvature Correction, ठीक है। अब किसी पर्टिकुलर पोजीशन में जो वर्टिकल डिस्टेंस होगा लाइन ऑफ साइट और लेवल लाइन में, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Curvature Correction बोलेंगे। उसको क्या बोलेंगे, Curvature Correction बोलेंगे, ठीक है। तो तीन चीजें समझ में आ गई कि जब हम, अ, लेवल इंस्ट्रूमेंट में और ल-, जो हमारा स्टाफ होगा उसके बीच में अगर लॉन्ग डिस्टेंस होगा, तो लॉन्ग जब डिस्टेंस होगा तो वहाँ पे क्या होगा, कर्वेचर ऑफ अर्थ जो होगा अफेक्ट करेगा हमारी स्टाफ रीडिंग को, ठीक है, पहली चीज। दूसरी चीज क्या है, लाइन ऑफ हॉरिजॉन्टल जो है, अ, लाइन ऑफ साइट जो है वो हॉरिजॉन्टल होगी, लेकिन लेवल लाइन क्या होगी, कर्व होगा और पैरेलल होगा मीन स्फेरिकल पोजीशन से या सरफेस से, जिस वजह से क्या होगा, हॉरिजॉन्टल लाइन हमारी कोइंसाइड नहीं करेगी लेवल लाइन से। दूसरा, Curvature Correction किसको बोलेंगे, तो जो वर्टिकल डिस्टेंस होगा लाइन ऑफ साइट और लेवल लाइन के बीच में किसी एक पर्टिकुलर प्लेस पे, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Curvature Correction, ठीक है। अब इसके बारे में नेक्स्ट पॉइंट क्या बोलता है कि this correction is negative as object appears lower than they really are, ठीक है। तो ये करेक्शन क्या है, निगेटिव इन नेचर होगा। क्या होगा, निगेटिव इन नेचर होगा। क्यों? कि जो ऑब्जेक्ट अपीयर होगा, जो ऑब्जेक्ट हमको दिखाई देगा वो क्या होगा, लोअर होगा, ठीक है। उसके एक्चुअल पोजीशन से वो थोड़ा नीचे दिखाई देगा जितना वो पहले से होगा, ठीक है। मतलब सपोज ये वन मीटर की हाइट पे हमको कोई एक पॉइंट दिख रहा है, ठीक है, तो अगर हम ज़्यादा दूर से देखेंगे तो वो क्या दिखाई देगा, ठीक है, ये आपका पॉइंट नाइन मीटर ही शो करेगा, लेकिन एक्चुअल में वो कितना है, वन मीटर है, ठीक है। ये समझ में आया।
ये क्या है, कह रहा है कि जो करेक्शन होगा वो निगेटिव होगा। क्यों होगा? क्योंकि जब हम दूर से उस पर्टिकुलर चीज को देखेंगे तो वो क्या दिखेगा, वन मीटर के जगह हमको पॉइंट नाइन मीटर की ही रीडिंग शो करेगी, और जो पॉइंट वन मीटर होगा वो हमारा क्या होगा, कर्वेचर का करेक्शन होगा, ठीक है। अब इस पर्टिकुलर को हम लोग मेजर कैसे करते हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला होता है C C is equal to, ये कैपिटल सी सफिक्स में सी होगा, ठीक है, ये आपका इस तरीके से लिखा जाएगा, C of C is equal to zero point zero seven eight five D square, ठीक है। क्या होगा, zero point zero seven five eight D square, ठीक है। ये क्या कहलाएगा हमारा Curvature Correction का फॉर्मूला, या इस पर्टिकुलर तरह से हम लोग Curvature Correction निकालेंगे, ठीक है। Where D is distance is in kilometre, D क्या है आपका डिस्टेंस है जो किलोमीटर में है, डी क्या है आपका डिस्टेंस है जो किलोमीटर में है, ठीक है। तो कर्वे, Curvature Correction में क्या क्या हो गया कि पहला होगा क्यों कि कर्वे लॉन्ग साइड में होगा, पहला इसका क्या हो गया कि अगर हम ज़्यादा डिस्टेंस रख रहे हैं उस कंडीशन में हमारा कर्वेचर ऑफ एफ अर्थ क्या होगा, अफेक्ट करेगा स्टाफ रीडिंग को, ठीक है। दूसरा क्या है, जो वर्टिकल डिस्टेंस है लाइन ऑफ साइट और लेवल लाइन के बीच में, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, Curvature Correction बोलेंगे। ये करेक्शन क्या होता है, निगेटिव नेचर में होता है, ठीक है। नेचर इसका क्या होगा, निगेटिव होगा। क्यों होगा, क्योंकि जो ऑब्जेक्ट होगी एक्चुअल हाइट से या एक्चुअल एटीट्यूड से वो थोड़ी कम दिखाई देगी हमको, इसलिए वो क्या होगा, निगेटिव नेचर होगा। फॉर्मूला क्या होता है इसका निकालने का, 0.0785 डी स्क्वायर, ठीक है। डी क्या है, डिस्टेंस इज इन किलोमीटर, ठीक है। ये नेगेटिव नेचर होता है, तो जब भी हम लोग को एक्चुअल निकालना होगा तो हम क्या करेंगे कि इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये चीजें क्लियर हो गई कि कैसे हम लोग Curvature Correction देखते हैं, ठीक है। ठीक है, तो Curvature Correction हम लोगों ने देख लिया, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका Refraction Correction, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, Refraction Correction, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्या है, रिफ्रैक्शन। जैसा कि हम लोग लेवल इंस्ट्रूमेंट में देखते हैं कि आपका लेंस की यूज हुए होते हैं, ठीक है, लेंस या मिरर का लेंस का यूज होता है, तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा कि आपका रिफ्रैक्शन एक फिजिकल प्रॉपर्टी है या फिजिकल फिनोमिना है, जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारे रीडिंग्स जो होते हैं वो फ्लक्चुएट करते हैं या फिर एरर आता है, ठीक है। तो वो देखते हैं हम लोग Refraction Correction क्या होता है, ठीक है।
तो error due to refraction can be understood easily once you understand the phenomenon which take place when light passes from one density system to another density system. ठीक है, तो एरर रिफ्रैक्शन कैसे हम लोग पता कर सकते हैं? जैसे कि लाइट देखते होंगे कि लाइट जब आपका एक डेंसिटी सिस्टम से दूसरे डेंसिटी सिस्टम में जाती है तो वो क्या होती है, रिफ्रैक्ट करती है, ठीक है। वो क्या करती है, रिफ्रैक्ट करती है, ठीक है। रिफ्रैक्शन आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा कि रिफ्रैक्शन क्या होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं, सपोज ये कोई एक प्लेन है, ठीक है, यहाँ से कोई लाइन रिफ्लेक्ट की, ठीक है, तो ये पर्टिकुलर अगर रिफ्लेक्ट करती तो सेम में जाती, लेकिन वो सेम में जा ना जाके ये पर्टिकुलर क्या कर रही है, रिफ्रैक्ट कर रही है, ठीक है। तो ये आपका रिफ्रैक्शन हुआ, ठीक है। तो ये जो रिफ्रैक्शन होगा वो आपका क्या होगा कि उसकी वजह से, उस पर्टिकुलर वजह से कोई ना कोई एरर आएगा, ठीक है। तो एरर आएगा तो एरर को कैलकुलेट करना है, तो उसको देखते हैं कैसे कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। Refraction is nothing but the phenomena by which when light travels from a denser media to the lighter media, it deflects away from normal to the plane of media, ठीक है। रिफ्रैक्शन क्या है? कुछ नहीं है, सिंपल फिजिकल फिनोमिना है, जिसमें क्या होता है कि जब लाइट आपका डेंसर मीडियम से, ठीक है, डेंसर मीडियम से लाइटर मीडियम में जाती है तो वो क्या होती है, रिफ्लेक्ट करती है नॉर्मल से। डिफ्लेक्ट किधर करेगी, नॉर्मल से आपका किधर जाएगी, प्लेन ऑफ मीडिया के साइड जाएगी। जैसे यहाँ पे देखिए आपका फिगर बता रहा हूँ, ये जैसे है, ठीक है, लाइन क्या हुई, इधर आई, ठीक है। अब क्या है कि इसको आना चाहिए प्लेन ऑफ मीडिया, अगर ये प्लेन है, ठीक है, ये आपका नॉर्मल प्लेन है तो इसको इस साइड आना चाहिए, लेकिन ये इधर ना आके प्लेन ऑफ मीडिया में जाएगी। लेकिन अगर ये आपका प्लेन ऑफ मीडिया है, ठीक है, ये आपका नॉर्मल प्लेन है, तो इसको इधर ना आके ये क्या करेगी, नॉर्मल से डिफ्लेक्ट करेगी, ठीक है। नॉर्मल से क्या हो रही है, डिफ्लेक्ट कर रही है, ठीक है। नॉर्मल से डिफ्लेक्ट करके प्लेन ऑफ मीडिया के साइड जा रही है, मतलब जो मीडिया, जो एक प्लेन है जो डेंसर मीडियम और लाइटर मीडियम को डिवाइड कर रहा है, उसकी तरफ ये जाने की कोशिश कर रही है, ठीक है, उसकी तरफ जाने की कोशिश कर रही है, ठीक है। तो रिफ्रैक्शन समझ में आ गया क्या हो गया कि रिफ्रैक्शन एक सिंपल फिनोमिना है, जब लाइट आपका डेंसर मीडिया से लाइटर मीडिया की तरफ जाती है तो उस समय लाइट क्या करती है, डिफ्लेक्ट करती है, ठीक है। लाइट क्या करेगी, डिफ्लेक्ट करेगी, नॉर्मल से आपका प्लेन ऑफ मीडिया के साइड जाने की कोशिश करेगी। वो क्या होगी, नॉर्मल से प्लेन ऑफ मीडिया की तरफ जाएगी, ठीक है।
अब इसको कैसे हम लोग मेजर करते हैं, ठीक है, ये देखते हैं। तो refraction correction value is always positive, ठीक है। देखिए हम लोगों ने कर्वेचर पढ़ा तो वो निगेटिव होगा, अब Refraction Correction क्या होगा, हमेशा पॉजिटिव होता है, हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है। And is, and is one seventh part of curvature correction, ठीक है। तो वन सेवेंथ पार्ट, इसका कहने का मतलब ये है कि सी आर जो होगा वो क्या होगा, one by seven of C C होगा, ठीक है, one by seven of C C होगा। सी आर जो होगा करेक्शन ड्यू टू Refraction जो होगा वो क्या होगा, one by seven of C C होगा। One by seven of C C मतलब one by seven times of curvature correction होगा, ठीक है। उस पर्टिकुलर लाइन का कहने का क्या मतलब कि देखिए अब यहाँ तक हम लोगों ने क्या क्या पढ़ लिया कि Refraction की वजह से होता है करेक्शन, ठीक है, एरर होता है तो उस एरर को सही करने के लिए हम क्या करते हैं, करेक्शन करते हैं, ठीक है। अब Refraction क्या होता है, Refraction क्या है, एक फिजिकल फिनोमिना है जिसमें लाइट क्या होती है आपका डेंसर मीडिया से लाइटर मीडिया जाती है और क्या, अ, लाइटर मीडिया क्या करती है, डिफ्लेक्ट करती है, नॉर्मल से प्लेन ऑफ मीडिया जाती है, ठीक है। एक चीज हो गई Refraction क्या होता है, क्योंकि Refraction क्यों होता है लेवल में, क्योंकि उसमें लेंसेज लगे होते हैं, डेंसर मीडियम होता है, ठीक है, उसकी वजह से Refraction होता है, ठीक। Refraction का करेक्शन हमेशा पॉजिटिव होगा और उसकी वैल्यू कितनी होगी, one by seventh time of curvature of curvature correction, हम, अ, ठीक है। Refraction, अ, Correction क्या होगा, पॉजिटिव होगा और वो one by seventh part of curvature correction होगा। मतलब Curvature Correction अगर वन आया तो वन बाई सेवन क्या हो जाएगा, Refraction Correction हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए सी, अब जो चीजें दी हुई हैं वो देखते हैं कि C R is equal to point zero seven eight five, ये डी स्क्वायर है, ठीक है, ये डी टू नहीं है, ये आपका हो जाएगा डी स्क्वायर बाई सेवन, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी zero point zero one one two D square, ठीक है। ये क्या आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन, इसको इरेज करते हैं, वेट, ठीक है। अब देखते हैं तो ये आपका क्या है, ये डी स्क्वायर है, ये क्या है डी स्क्वायर, ठीक है। और ये वैल्यू आ जाएगी आपकी zero point zero one one two D स्क्वायर, ठीक है। सी आर कितना आ गया, ठीक है। हम कैसे निकालें सी आर की वैल्यू, हम लोगों ने क्या किया, C C by C R क्या था, सी सी बाई सेवन, ठीक है। तो सी सी बाई सेवन की सी सी की वैल्यू क्या है, zero point zero seven eight five D square by seven, ठीक है। तो ये वैल्यू आ जाएगी zero point zero one one two D square, ठीक है। तो यहाँ तक हो गया सी सी आर का, सी आर का कितना हम लोग करेक्शन निकालना है या करेक्शन ड्यू टू Refraction क्या हो रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले Refraction हम लोगों ने पढ़ा, Refraction कैसे क्या होता है, फिर करेक्शन हमेशा पॉजिटिव होगा, उसकी वैल्यू कितनी होती है, one by seventh times of curvature correction, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट आता है आपका combined curvature correction and refraction correction, ठीक है। तो कंबाइंड निकालने के लिए हम क्या करेंगे, C is equal to C C plus C R करेंगे, C C plus C R, ठीक है। तो जो कंबाइंड करेक्शन आता है वो क्या होता है, हमेशा निगेटिव इन नेचर होता है, ठीक है। जो कंबाइंड करेक्शन आता है वो क्या होता है, निगेटिव इन नेचर होता है। कंबाइंड करेक्शन क्या होता है, निगेटिव इन नेचर होता है, ठीक है। वो कैसे निगेटिव कैसे होगा, अब देखिए जो सी आर की वैल्यू है वो क्या है, ठीक है, सी आर की वैल्यू क्या है, zero point zero one one two D square, ठीक है। और जो हमारा Curvature Correction है वो क्या है, zero point zero eight seven five D square, ठीक है। तो सी सी क्या है, बड़ा है, ठीक है, जो सी Curvature Correction वो बड़ा है, तो उसकी वजह से जो कंबाइंड कर्वेचर और Refraction Correction आता है वो क्या आता है, निगेटिव इन नेचर आता है, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या पढ़ लिया, Curvature Correction और Refraction Correction हम लोगों ने पढ़ लिया, ठीक है, Curvature Correction और Refraction Correction, ठीक है। तो इन चीजों, इसकी हेल्प से हम लोग क्या करते हैं कि आपका Curvature Correction और Refraction Correction निकालते हैं इन levelling, ठीक है। अब पर्टिकुलरली हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में इस पे बेसिस न्यूमेरिकल को डिस्कस करेंगे कि कैसे हम लोग अपने न्यूमेरिकल में इसको अप्लाई करेंगे, ठीक है। अपने न्यूमेरिकल में कैसे इसको अप्लाई करेंगे, कैसे चीजें वो हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।